नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल जीवन जीने की कला में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काफ़ी खास वीडियो है ये आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो से बच्चे, बूढ़े, जवान, स्त्री, पुरुष, किसी भी उम्र के हों, सबको फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि ये कमाल की औषधि है। और सबसे अच्छी बात कि इसके सिर्फ फल से आपको फ़ायदा नहीं मिलने वाला है, इसकी गुठली तक काफ़ी उपयोगी है। तो सबसे पहले गुठली से ही स्टार्ट कर लेते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं खजूर की। मान लीजिए आपके बालों में जू हैं, या किसी के भी, आपके नहीं, बुरा लग सकता है, बुरा मानने की बात नहीं है, हो सकता है किसी को भी होता है। तो किसी के बालों में अगर जू है तो क्या करें, खजूर की गुठली को पानी में अच्छे से घिस दीजिए और उससे बालों को धोइए, इससे बालों की जुएँ मर जाती हैं। इसके अलावा अगर किसी को मान लीजिए कि आंखों में समस्या है, आंखों की एक समस्या होती है कि उस पर छोटा सा दाना हो जाता है, वो हो या फिर आंखों के रोग हो, तो क्या कीजिए, खजूर की गुठली लीजिए और उसको घिस दीजिए अच्छे से, और इसके बाद सुरमे की तरह आंखों में लगाइए, इससे आपको लाभ मिलेगा, वो समस्या आपकी दूर हो जाएगी। अच्छा, कितना भी पुराना घाव हो, पुराना से पुराना घाव हो, आप उसके लिए क्या करें, पुराने से पुराने घाव को भरना है तो खजूर की गुठली को जला करके भस्म बनाइए, यानी कि जो खजूर की गुठली होती है उसको आपको जलाना है और उसका भस्म ले लेना है और घाव पर इसको लगा देना है, भर जाएगा घाव आपका जल्दी ही। अगर किसी को खांसी है तो छुहारे को घी में अच्छे से भून करके दिन में दो से तीन बार सेवन कीजिए, खांसी, छींक आना, जुकाम और बलगम की समस्या है तो दूर हो जाती है। इसलिए भी ये कमाल की औषधि है। अंत तक बने रहिए, आपको इससे पता चलेगा कि कितने रोगों में ये कमाल की औषधि है। एक समस्या है कब्जियत। जी हाँ, कब्ज की वजह से हमारे शरीर में लगभग सत्तर प्रतिशत बीमारियां होती हैं। अगर आपका पेट खराब है, समझिए आपका पूरा शरीर ही परेशान रहेगा बीमारियों से, आपके सभी अंगों पर इसका प्रभाव पड़ता है। क्यों? क्योंकि पेट से कनेक्टेड है सब चीज़ें। अगर पेट में सही से खाना डाइजेस्ट नहीं होगा, आपके सभी अंगों को सही से पोषण नहीं मिलेगा, आपके सारे अंग प्रभावित होंगे। तो कब्जियत को दूर करने के लिए कैसे इस्तेमाल करें इसका, सुबह शाम तीन छुहारे खा करके ऊपर से गर्म दूध पी लीजिए, कब्जियत की समस्या जो है वो जड़ से समाप्त हो जाएगी। खजूर का अचार भोजन के साथ अगर आप खाते हैं तो अजीर्ण रोग नहीं होता है और मुंह का स्वाद भी ठीक होता है। बहुत से लोगों को ऐसा होता है कि भोजन से अनिच्छा हो जाती है, खाने की इच्छा ही नहीं होती, तो उनके लिए खजूर का अचार बहुत अच्छा होता है। अब बनाने की विधि इस वीडियो में हम नहीं बताएंगे, नहीं तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। इसमें फ़ायदा बता रहे हैं, आप दूसरे वीडियो में देख सकते हैं, नहीं तो बाजार से बना बनाया ला सकते हैं। हाँ, अगर आपको खुद से बनाना पसंद है तो और अच्छी बात है, आप इसका सेवन कर सकते हैं, अच्छी औषधि है। इसके अलावा दांतों का गलना, जी हाँ, अगर किसी के दांत गल रहे हों, गल जाते हैं, मतलब कि सड़ने लगते हैं दांत, तो उनके लिए बहुत अच्छी औषधि है। और ऑस्टियोपोरोसिस की बीमारी के लिए, यानी कि किसी की हड्डियां कमज़ोर हो गई हैं तो, तो इसके लिए क्या करना होगा, छुहारे खा करके ऊपर से गर्म दूध पीना चाहिए। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपकी बॉडी में कैल्शियम की आपूर्ति हो जाएगी और कैल्शियम की कमी से ही आपके दांत खराब होते हैं या फिर ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या होती है, यानी कि आपकी हड्डियां कमज़ोर होती हैं। तो इन दोनों समस्याओं से आपको राहत मिल जाएगी। इसके अलावा आप रक्तचाप को बेहतर बना सकते हैं। खास करके किसी को मान लीजिए लो ब्लड प्रेशर की समस्या है, यानी कि निम्न रक्तचाप की समस्या है, तो क्या करें, कम रक्तचाप वाले रोगियों को तीन से चार खजूर लेना चाहिए। गर्म पानी में इसे अच्छे से धो करके इसकी गुठली निकाल देनी चाहिए और गाय के गर्म दूध के साथ इसको उबालना चाहिए। इसके बाद और उबले हुए दूध को सुबह शाम पीना चाहिए। कुछ ही दिनों में जो लो ब्लड प्रेशर की समस्या है वो बिल्कुल सामान्य पर आ जाएगी और आप स्वस्थ हो जाएंगे। इसके अलावा बच्चे या फिर बुजुर्गों को अक्सर बिस्तर पर पेशाब हो जाया करता है, तो उनके लिए भी ये बहुत अच्छी औषधि है। छुहारे खाने से पेशाब का रोग दूर होता है। अगर आप बड़े हैं तो डायरेक्ट खा लीजिए। और बुढ़ापे में पेशाब बार बार आता है, ये भी एक समस्या होती है बुजुर्ग लोगों को, तो छुहारे वाले दूध पिलाइए उनको, इससे उनको लाभ होगा। यदि बच्चा बिस्तर पर पेशाब करता हो तो उसे भी रात को छुहारे वाला दूध पिला दीजिए, ये उसमें शक्ति भी लाएगा, साथ ही साथ उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी, लंबाई भी अच्छी होगी, क्योंकि इसमें पर्याप्त मात्रा में क्या होता है, कैल्शियम होता है। और कैल्शियम हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत अच्छा है। हड्डियां मजबूत होंगी तो तेजी से हाइट बढ़ेगी, तो इसलिए बहुत अच्छी औषधि है। इसका सेवन बच्चों को भी कराया जा सकता है, बूढ़ों को भी, जवान के लिए तो कमाल की औषधि है ही, और ये आप में ताकत लाती है। इसके अलावा माताओं बहनों को खास करके सर्दियों में एक समस्या होती है मासिक धर्म की, अनियमित मासिक धर्म की, या फिर ब्लीडिंग सही से नहीं होती है, तो उनके लिए क्या करना चाहिए कि इसका सेवन करना चाहिए। दूध के साथ भी कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट भी इसका सेवन कर सकते हैं। इससे मासिक धर्म खुल करके आता है और शरीर में अगर ब्लड की कमी है, यानी कि एनीमिया की शिकायत है, तो वो दूर हो जाती है। क्यों? क्योंकि इसमें आयरन की पर्याप्त मात्रा होती है, इसलिए ये एनीमिया का भी काल है। तो कमाल की औषधि है, इसका सेवन हम सभी को करना चाहिए, हम सभी के लिए बहुत अच्छी औषधि है। घर में सर्दियों के दिनों में कम से कम जरूर खजूर लाइए और पूरे परिवार के साथ मिल करके खाइए। अच्छा, एक और खूबी की बात है इसकी, जैसे कि मान लीजिए किसी किसी को डायबिटीज़ की समस्या होती है और समस्या ये होती है कि उनको मीठा दे नहीं सकते हैं, वर्जित होता है और बहुत इच्छा होती है ऐसे लोगों की मीठा खाने की, तो क्या करें? कभी-कभी, आप हमेशा नहीं दे सकते हैं इसको, लेकिन कभी-कभी बहुत ज़्यादा जब जिद कर रहे हो, मन हो रहा हो और उनका शुगर लेवल नॉर्मल आ गया हो, यानी कि करेले का जूस वगैरह सेवन करते हो, वो एलोवेरा का जूस सेवन करते हो और सामान्य पर आ गया है, तब आप दे सकते हैं इसका हलवा बना करके। इसमें मीठा नहीं मिलाना होगा, सीधा इसका हलवा बनाइए, थोड़ा सा टेस्ट के लिए उनको दीजिए, वो भी खुश और उनके शरीर में ताकत भी आएगी, उनका ज़्यादा हानि भी नहीं होगा। इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में होता है, इसलिए ये कब्जियत को तोड़ने के लिए बहुत अच्छी औषधि है। तो ये कमाल की औषधि है, सभी को सेवन करना चाहिए इसका। अच्छा, इससे भी कमाल की बात यह है कि इस चैनल के माध्यम से हम इससे भी अच्छी और ऐसी जानकारी आप सभी के लिए लेकर के आते रहते हैं। तो आप सभी अपनी राय ज़रूर दिया कीजिए, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल होती है। आप सभी जब कमेंट्स करते हैं हमें खुशी होती है कि आप सभी के लिए और अच्छी वीडियो लेकर के आएँ। सो प्लीज़ अपनी राय ज़रूर दीजिए वीडियो पर, और साथ ही साथ आपके मन में कोई संदेह है, समस्या है, स्वास्थ्य संबंधी कोई समस्या है तो ज़रूर लिख भेजिए कमेंट्स के माध्यम से। हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो बना देंगे। और हाँ, चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से ऐसी नई वीडियो हम आप सभी के लिए लेकर के आते रहेंगे। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि अन्य लोगों तक पहुंच सके। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।